ओर फेज़ेंस भी स्वागा देखने वीडियो में फ्रेंस इस वीडियो के अन्दर बात करने वाला हूं किसी भी नंबर को आप एक्सपोर्ट यानि की जिमेल आइडी या फिर कहीं और शेयर करना चाहते तो वो कर सकते और import करना चाते यानि कि आप लेना चाते तो वह भी कर सकते हैं तो friends इस वीडियो के अंदर यही features के बारे बात करने वालाओ इस setting आपको कहां दिखता है import, export का और उसको कैसे आप Google Drive, Facebook या फिर कहीं भी संभाल के रख सकते हैं contact number को या फिर SD card में तो import और export दोनों करना बताऊंगा friends अगर चैनल पर पहले वालाएं तो चैनल को like, share and subscribe करना मतब देगा मेरे पास चुब phone है आप देख सकते हैं यह phone है Redmi का Redmi 9 Prime और इसमें आपको बताने वालाऊं import, export का setting तो friends आगर बने से पहले चैनल पर पहले वालाएं तो चैनल को subscribe वीडियो को like कर दीजेगा ताकि आपको latest वीडियो का update मिलता रहे तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आपको क्या करना होगा यहाँ पर dial pad देखेगा तो आपको इस पर click करना होगा क्लिक करते हैं इंपोर्ट, export का option देखने को मिल जाएगा तो आपको इस वाले setting पर click करना होगा यहाँ पर और वी features देखने को मिलता है बट इन सब पर बात नहीं करने वाला हूँ मैं सरी बात करने वाला हूँ contact, import, export पर तो इस पर click करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर देखने को मिल जाता है सीम में, storage में आपका जो भी contact number होगा सारे शोग हो जाएगा contact में आप देख सकते हैं, यहाँ से share कर सकते हैं इन सब इको easily ठीक है तो माल लीजी मेरा इसमें है ठीक है, और इसमें 200 contact number आपको देखने को मिल जाता है जो कि contact list में है और इसको okay पर click करेंगे तो आप इसको यहाँ से easily group बना सकते हैं और उसको select कर सकते हैं ठीक है, और भी number को और यहाँ पर देखने को मिलता है इनपोर्ट, इनपोर्ट कर सकते हैं आपका Gmail ID बगएरा, यहाँ पर बगएरा मेरा कुछ नहीं है होता तो यहाँ पर show होता Gmail ID से में import करता और मेरे contact list में show हो जाता, ठीक है import SIM card से भी आप import करना चाहते है तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ से सभी number को select करने का option मिलता है अब देख सकते हैं, यहाँ पर contact list बन जाएगा और exported आपको लिखा आएगा file और उसे एक file में convert होके आप उसको Facebook, Instagram कहीं भी save कर सकते हैं यह तो हो गया storage वाला अब यहाँ पर SIM का option देखने को मिलता है अब SIM पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से पर SIM में करीब करीब 200 contact number है जो कि मेरा save है और उसको इस पर क्लिक करूँगा तो मैं उसको easily Facebook, Instagram या फिर कहीं भी share कर सकता हूँ और इन सब को भी add कर सकता हूँ ठीक है friends और friends यहाँ से back करते हैं या पर contact पर share पर क्लिक करते हैं तो इन में से यह भी यह भी और इन सब को share कर सकते हैं यहाँ से easily Bluetooth के जड़िए, share it के जड़िए या फिर आप Google Drive पे, Gmail ID पे या फिर SD Card में या भी Bluetooth के जड़िए ठीक है तो इस तरीके से आप अपने फाइल को share कर सकते हैं प्राइंस वीडियो पसंद आए तो like, share and subscribe का नमात खुलेगा तो मिलते हैं से बंटरेश्टिम वीडियो के साथ अब तक के लिए नमस्कार इनकुद पाय, take care